अरे ग्रिश्णा हम श्रीमत भगवत गीता के दशम अध्याय के 18 श्लोक परार चर्चा कर रहे हैं आज अर्जुन अपने प्रश्णों को विराम देंगे हम देखते हैं चतु श्लोकी गीता के बाद में अर्जुन ने अपनी स्वयम की साक्षाकार के बारे में वरणन किया और उसके बाद में पिछले दो श्लोक को में उन्होंने पूछा कि भगवन मैं आपको भवतिक रूप से कैसे देख सकता हूँ आप अपनी विभूतियों के बारे में बताईए और अर्जुन आज कहते हैं कि वो इन विभूतियों के बारे में सुनने की इच्छा क्यों रखते हैं Arjuna says श्लोक्रमाग अठारह अध्याइदस विस्तरेनात्मनो योगं विभूतिम्च जनारदन भूया कथयत्रप्तेरही श्रुनवतो नास्तिमें मृतम O Janardana, again please describe in detail the mystic power of your opulences. I am never saturated in hearing about you, for the more I hear, the more I want to taste the nectar of your words. So, the first thing to know is that ultimately the doubts of a Jeeva can be eradicated only by the supreme personality of Godhead. जीव के हृदय में जो भी सम्शय हैं, वो केवल भगवान ही निस्तरित कर सकते हैं. और भगवान यहाँ पर एक शिक्षक का, एक मार्गदर्शक का रोल प्ले कर रहे हैं. जिस प्रकार से एक शिक्षक या मार्गदर्शक अपने छात्रों को या अपने उपर डिपेंडेंट व्यक्तियों के questions को हल करके उनको subject matter अच्छे से समझाता है. वैसे ही अरजुन कहते हैं कि भगवन गुर्पें आप ही मुझे समझा सकते हैं. यही चीज अरजुन ने पहले ही बहुत बार कही है. दूसरे अध्याए के साते वैश्लोक में यह श्रेय अस्यात निश्चितम ब्रूहितन में शिष्यस्ते हम शाधिमाम तवाम प्रपन्दम फिर तीसरे अध्याए में अरे भगवन आपने कर्मयोग और ज्ञानयोग के बारे में दोनों बताया इन दोनों में से कौन सा अच् So, Arjuna has been asking questions, Krishna has been giving answers and Arjuna says, Oh my dear Lord, to get proper understanding of oneself and you is such a nectarine and blissful experience. अपने आपको जानना और आपकी महानता को जानना वो भी आपके मुखारविंद से, ये इतना सुन्दर अनुभव हैं, Arjuna कहते हैं कि तृप्तिर ही, न शुरुनवतों न अस्ती, I am not satiated, this कथा is Amrita, yes, जो हमारे बीच में ये सम्वाद चल रहा है, वो Amrita के समान बहरा है It is really satisfying the innermost desires of my core, so I please request you, do not stop speaking, ये ही चीज हम श्रीमत भागवत में भी देखते हैं, श्रीमत भागवत के प्रथम सकंद के प्रथम अध्याई में ही, उन्नीस वे श्लोक में शौनकाद रुशी सूत गुस्वामी से कहते हैं, वयम्तुन वित्रप्याम उत्तम श्लोक विक्रमे इरह श्रुन वताम्र सद्न्यानां स्वादू स्वादू पदे पदे वयम्तुन वित्रप्याम हो, my dear Sutta Goswami, we are not satisfied, उत्तम श्लोक विक्रमे, we want to hear more and more about the glories of the Supreme Personality of Godhead, the name, form, leelas of the Supreme Personality of Godhead, yes. Why? यह श्रुन वताम रसद्निया, दोज हुआ रसद्निया, जो भगवान के भक्त हैं और आध्यात्मिक रस को उन्होने चखा है, वो ऐसे कथनों में, ऐसी कथाओं में, स्वादू स्वादू पदे पदे, they will experience more and more satisfaction and bliss. If we go to see, Krishna has already spoken a lot about His opulences in 7th chapter. In 7th chapter, 8th shloka to 11th shloka, Krishna has spoken about His opulences, yes. 8th and 9th specifically, उन्हें बाही रूप से हम कैसे देख सकते हैं, रसोहम अप्सुकाउंते ये, प्रभासमी, शशी सूरिययो, प्रणवह सर्ववेदेशु, शब्दखे पोरशंद्रशु, yes, बलं बलवताम चाहं काम राग अविवर्जितम, yes. Everything Krishna has spoken, still, Arjuna says, I want to know more. So, एक भाउतिक वादी व्यक्ति और एक आध्यात्म वादी व्यक्ति, दोनों ही ये दिल मांगे मोर कैटगरी के हैं. भाउतिक वादी व्यक्ति को भोग, भाउतिक वादी के दिल को भोग चाहिए मोर. और एक आध्यात्मवादी व्यक्ति के दिल को योग चाहिये मोर so दिल मांगे मोर the question is भोग और योग भोग means sense gratification योग means connect with Krishna so Arjuna says oh this is amrita dhyana and I am not satisfied hearing whatever so please oh my dear lord I want you to satisfy my this query and only Krishna can satisfy so Bhagawan हमें इस भगवत गीता के माध्यम से हमारे हरदय के अंदरुनी इच्छाओं की पूर्ती कर रहे हैं और अंदरुनी शंकाओं का भी निरसन कर रहे हैं हमारे साथ इस प्रवास में बने रही है हम देखेंगे कल 27 जुलाई और एक बहुत ही विशेश दिन कल हमारे कृष्ण स्मरन चैनल की पहली वर्षगाठ है इट वस 27 जुलाई 2020 दाट वी स्टार्ट कमिंग दू यू इन यूर सर्विस विद गीता महात्मिया तो कल हम पांच बजे शाम को हमारा एक स्पेशल वीडियो रिलीज करेंगे जिसमें हम हमारे पिछले एक साल के हमारे प्रवास को आपको एक शॉर्ट क्लिप के रूप मे दिखाएंगे और साथी में शाम साथ बजे से नौ बजे तक पिछले नौ अध्यायों का मुख्यरू पांतरन। जीस्ट of the first nine chapters of Gita, the flow will be seen on Krishnasmaran live. Do come and do join and do spread this message. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Hare Rama. Hare Rama.